जय श्री कृष्णा। आज हम एक बहुत ही सुंदर कहानी जानने जा रहे हैं। एक गांव में एक रामलाल नाम का एक किसान अपनी पत्नी और चार लड़कों के साथ रहा करता था। रामलाल खेतों में मेहनत करके अपने परिवार का पेट पालता था। वो बहुत ही मेहनती था, दिन और रात काम में लगा रहता था। लेकिन उसके चारों लड़के बहुत आलसी थे, जो गांव में इधर-उधर घूमते रहते थे, कोई काम नहीं करते थे, बस पूरा दिन यहाँ मटको वहाँ मटको। एक दिन रामलाल ने अपनी पत्नी से कहा कि अभी तो मैं खेतों में काम कर रहा हूँ, लेकिन मेरे बाद इन लड़कों का क्या होगा? इन्होंने तो कभी मेहनत ही नहीं की, ये तो कभी खेत में भी नहीं गए, इन्हें तो कुछ पता ही नहीं है कि किस तरीके से खेत जोता जाता है, किस तरीके से फसल उगाई जाती है, ये किस तरह अपना पालन को पोषण कर पाएंगे। रामलाल की पत्नी ने कहा, धीरे धीरे ये भी काम कर लेंगे। समय बीतता गया और रामलाल के लड़के कोई काम नहीं करते थे। एक बार रामलाल बहुत ही बीमार हो गया। वह काफ़ी दिनों तक बीमार रहा। वह खेत भी नहीं जाता था और कोई काम भी नहीं कर पाता था। फिर भी उसके लड़के कुछ नहीं करते थे। उसने अपनी पत्नी को कहा कि वह चारों लड़कों को बुलाकर लाए। उसकी पत्नी चारों लड़कों को बुलाकर लाई। रामलाल ने कहा, लगता है कि अब मैं ज़्यादा दिनों तक जिंदा नहीं रहूँगा। रामलाल को चिंता थी कि उसके जाने के बाद उसके बेटों का क्या होगा, इसलिए उसने कहा, मैंने अपने जीवन में जो कुछ भी कमाया है वह सारा खजाना अपने खेतों के नीचे दबाकर रखा है। उसने यह बात अपने चारों बेटों को बता दी। मेरे बाद तुम उसमें से खजाना निकालकर आपस में बांट लेना। यह बात सुनकर चारों लड़के बहुत खुश हुए। कुछ समय बाद रामलाल की मृत्यु हो गई। रामलाल की मृत्यु के कुछ दिनों बाद उसके लड़के खेत में दबा खजाना निकालने गए। उन्होंने सुबह से लेकर शाम तक सारा खेत जोत डाला, लेकिन उसको कोई भी खजाना नहीं मिला। लड़के घर आकर अपनी माँ से बोले, माँ, पिताजी ने हमसे झूठ बोला था, उस खेत में हमें कोई खजाना नहीं मिला, हमने पूरा खेत खोद डाला है।
उनकी माँ ने बताया कि तुम्हारे पिताजी ने जीवन में यही घर और खेत ही कमाया है, लेकिन अब तुमने खेत खोद ही दिया है तो उसमें बीज भी बो दो। इसके बाद लड़कों ने बीज बोए और माँ के कहे अनुसार उसमें पानी देते गए। कुछ समय बाद फसल पक गई, तैयार हो गई, जिसको बेचकर लड़कों को अच्छा मुनाफा हुआ, जिसे लेकर वह अपनी माँ के पास पहुँचे। माँ ने कहा कि तुम्हारी मेहनत की असली खजाना यही है। तुम्हारे पिताजी तुम्हें यही समझाना चाहते थे कि मेहनत करोगे तो बहुत पैसा मिलेगा, बहुत खजाना मिलेगा, उसके लिए दबा हुआ खजाना ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें आलस्य को त्याग कर मेहनत करनी चाहिए। मेहनत ही इंसान की असली दौलत है। अब मिलते हैं हम अगली कहानी में, तब तक के लिए राधे राधे।